PRESIDENT के इलेक्शन में सिर्फ elected member of Rajya Sabha, Lok Sabha participate करते हैं। VICE PRESIDENT के इलेक्शन में इलेक्टेड और नॉमिनेटेड मेंबर राज्यसभा, लोकसभा के दोनों पार्टिसिपेट करते हैं। लोकसभा के मेंबर के इलेक्शन के लिए क्वालिफाइड होना चाहिए, तभी आप PRESIDENT बन सकते हैं। VICE PRESIDENT के केस में राज्यसभा के मेंबर के इलेक्शन के लिए क्वालिफाइड होना चाहिए, तभी आप VICE PRESIDENT बन सकते हैं। इनको हटाने के लिए वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन लिखा है, यहाँ पे कोई ग्राउंड नहीं लिखा है in case of VICE PRESIDENT। Removal में सबसे पहले राज्यसभा की एब्सोल्यूट मेजॉरिटी चाहिए, that is 50% of total membership of Rajya Sabha. इसके बाद लोकसभा की सिंपल मेजॉरिटी चाहिए, इसके बाद VICE PRESIDENT out. इनके केस में 2/3 of total strength of Rajya Sabha and Lok Sabha चाहिए, तब जाके PRESIDENT out. That's all, thank you.